हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Pilibhit to Mailani railway news में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आखिर कौन सी वो नई ट्रेन है जिसको Mailani से पीलीभीत के लिए शुरू कर दिया गया है। ये नई ट्रेन ना आपको अब डेली बेसिस पे Mailani और पीलीभीत के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने वाली है। इसके साथ साथ में भारतीय रेलवे का एक और फैसला आया है, जिसमें भारतीय रेलवे ने कहा है कि हम Mailani से पीलीभीत के रास्ते होते हुए बरेली तक और बरेली से आगे मुरादाबाद के रास्ते होते हुए दिल्ली तक ट्रेन शुरू करने जा रहे हैं और ऐसे में आपको Mailani से दिल्ली तक डायरेक्ट ट्रेन मिल जाएगी। तो आइए बात करते हैं इन ट्रेनों के बारे में, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं, भारतीय रेलवे से जुड़े कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, एंड तक बने रहिएगा। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की अपनी इस update को। Guys, recently Mailani to Pilibhit train news निकल कर आ चुकी है। आपने देखा होगा यहाँ पे Mailani से शाहगढ़ के रास्ते पीलीभीत तक जो यहाँ पे 67.92 किलोमीटर की नई रेल लाइन जो बनाई गई है ब्रॉड गेज की, इसके खुल जाने के बाद ट्रेनों का जो संचालन है वो यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। नॉर्थन रेलवे की तरफ से तो यहाँ पे ये भी कहा गया है कि ईस्टर्न रेलवे पे अब उन्हें डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा और अब यहाँ पे lucknow और कानपुर के रास्ते होते हुए या फिर शाहजहांपुर बरेली वाले रूट के रास्ते होते हुए ट्रेनों को नहीं चलाना पड़ेगा। काफ़ी बिजी रूट्स हैं और gorakhpur से lucknow से Mailani होते हुए पीलीभीत के रास्ते भी यहाँ पे जो ट्रेनें हैं वो दिल्ली तक चलाई जा सकेंगी। अब ऐसे में यहाँ पे बात जो है ना वो हो चुकी है एक और नई ट्रेन की और ये ट्रेन शुरू हो चुकी है। ये ट्रेन gorakhpur से पीलीभीत तक की सीधी कनेक्टिविटी आपको प्रोवाइड कर रही है। जल्द ही इस रूट पे आपको आनंद विहार के लिए भी ट्रेन मिलेगी, जो कि आपको Mailani से पीलीभीत, बरेली, मुरादाबाद के रास्ते होते हुए दिल्ली तक की कनेक्टिविटी देगी। अब आप ही बताइए कि ये कनेक्टिविटी आप लोगों को चाहिए या नहीं चाहिए, कमेंट करके बताइए। तो गाइज अब यहाँ पे Mailani और पीलीभीत के बीच में एक और नई ट्रेन सेवा शुरू हो चुकी है और एक ट्रेन और ऐड हो चुकी है। आने वाले दिनों में और भी ट्रेनें आने वाली हैं। अगर मैं बात करूँ नॉर्थन रेलवे के ऑफिसर्स की, जो कि सीनियर ऑफिसर्स हैं, उनका यही कहना है कि पीलीभीत शाहगढ़ Mailani रेलवे लाइन को छह सौ बहत्तर करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है और इस रेल नेटवर्क के अपग्रेड हो जाने से gorakhpur और lucknow से पीलीभीत होकर दिल्ली एवं उत्तर भारत के अन्य नगरों के लिए अतिरिक्त मार्ग और ट्रेनें उपलब्ध कराई जाएंगी। मार्ग तो है ही। पूर्वोत्तर रेलवे के अफसरों ने यानी ऑफिसर्स ने बताया है कि यहाँ पे हरियाणा की तरफ जाने वाली ट्रेनें दिल्ली के रास्ते जाती थीं, जिस पर कंजेशन ज़्यादा होता था और इसीलिए भारतीय रेलवे ने यहाँ पे और भी स्पेशल ट्रेनों को शुरू किया, जैसे कि लालकुआं हावड़ा समर स्पेशल और इसके साथ साथ आपकी एक और ट्रेन है लालकुआं वाराणसी स्पेशल। ये ट्रेनें पीलीभीत Mailani होकर ही चलती थी और भारतीय रेलवे के सीनियर्स का कहना यह है कि हम बहुत जल्द gorakhpur से वाया gonda lucknow Mailani पीलीभीत के रास्ते होते हुए मुरादाबाद बरेली के रास्ते दिल्ली तक एक ट्रेन शुरू करेंगे और इस ट्रेन के लिए यहाँ पे अभी फ़िलहाल जो तैयारियाँ हैं वो शुरू हो गई हैं।
जल्द ही gorakhpur से आनंद विहार के लिए एक और नई ट्रेन शुरू की जाएगी। और यहाँ पे ये बात निकल कर आ रही है अमर उजाला की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। रूट डाइवर्जन में इसी रास्ते से कई और ट्रेनें भी चलाई गई थीं। sitapur mailani pilibhit के रास्ते होते हुए यहाँ पे ट्रेन बरेली पहुँचा करती थी और इसमें फ़ायदा नॉर्थन रेलवे को ही होता था। जुलाई में यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो मेगा ब्लॉक लिया गया था उसके चलते gorakhpur से होकर चलने वाली बानमखी आनंद विहार एक्सप्रेस को भी यहाँ पे इसी रास्ते चलाया गया और साथ ही में आपकी सहरसा आनंद विहार एक्सप्रेस को भी चलाया गया। ऐसे में यहाँ पे चीज़ें आ चुकी हैं और यहाँ पे भारतीय रेलवे की एक तरीके से टेस्टिंग भी हो गई ऑपरेशंस की और इसीलिए भारतीय रेलवे ने डिसाइड किया है कि एक और नई ट्रेन यहाँ पे शुरू की जाए। हालांकि यहाँ पे अभी फ़िलहाल कंफर्म नहीं है कि gorakhpur से pilibhit के लिए जो सीधी ट्रेन आई है वो है कौन सी, क्योंकि एक्सटेंशन mailani से भी होना था आपकी gorakhpur mailani एक्सप्रेस का। और दूसरी तरफ आपकी जो लालकुआं हावड़ा समर स्पेशल चल रही है उसको भी डेली बेसिस पे ऑपरेशनल करना था। तो अभी फ़िलहाल क्लियरेंस देखने दीजिए और क्लैरिटी मिलते ही मैं आपको भी बताऊंगा, लेकिन ज़्यादा तक यहाँ पे चीज़ें जो हैं वो आप भी देख सकते हैं, आपको भी मिल जाएंगी। और अब यहाँ पे ये जो रिपोर्ट निकल कर आई है अमर उजाला की तरफ से, इसको देख के तो यही लगता है कि बहुत जल्द आपको और भी ट्रेनें मिलने वाली हैं। बाकी जो भी ट्रेनें चलेंगी मैं आपको बताता रहूँगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ट्रेनें जो चलने वाली हैं उनके बारे में आपको अपडेट्स मिल सकें। और इस वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मैं आज की इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ, मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द किसी और नई update के साथ। जब तक के लिए रखिएगा आप लोग अपना ख्याल। Hope to see you again. Bye bye guys.